गुद मॉर्निंग बच्चों, कैसे यो आप? आज मैं आपको हिंदी विश्य में तीन अक्षर और चार अक्षर को मिलाब कर शब बनाना सिखाऊंगे आप सभी सामने स्क्रीन पर देखो, पहले हमने दो अक्षर वाले शब सीखे थे आप हम पहले तीन अक्षर वाले शब सीखेंगे अक्षर को पहचानो, न, म, क, तीनों को एक साथ पढ़ेंगे, तो क्या बन गया? न, म, क, दुबारा से देखो, अगला शब तीनों को मिला कर एक साथ पढ़ो, दमक अगला शब देखिए, च, म, क, तीनों को एक साथ मिलाओ, च, म, क, च, म, क आगे देखिए, क, न, क, एक साथ पढ़ो, कनक स, न, क, सनक दुबारा से एक बर्शब पढ़ते हैं न, म, क, न, म, क, दमक, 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 द अब आगे देखिए न, म, न क्या बन दिया नमन द, म, न तीनों को मिलाया द, म, न अगला पढ़िए च, म, न एक साथ पढ़ो च, म, न ग, म, न एक साथ पढ़िए ग, म, न ग, म, न दुबारा से शब्दों को दो राते है नमन द, म, न, द, म, न च, म, न, च, म, न ग, म, न, ग, म, न, र, म, न, र, म, न आगे देखिया इस आक्षर को पहचानो भगत एक साथ पढ़ेंगे भगत रजट एक साथ पढ़ेंगे एक साथ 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 एक साथ पढ़ेंगे तो ठेहर दुबारा एक बार पढ़ते हैं शब्दों को बगत भगत रजत रजत बचत बचत गलत गलत ठेहर ठेहर अब बेटा हमने तीन अक्षर को मिलाने वाले शब सीखे हैं अब आप इन शब्दों को पांच बार अपनी कौपी में लिखोगे और अब हम अगले चार अक्षर वाले शब्दों को पढ़ना सीखेंगे आप सब बच्चे दुबारा से स्क्रीन पर देखो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं चार अक्षर वाले शब्दों सब सामने देखो देखी विटा कौन सा अक्षर है ये कसरत एक साथ पढ़ेंगे तो क्या बन गया कसरत ये देखो ये लड़का क्या कर रहे हैं कसरत कर रहे हैं तो एक साथ बोलेंगे इसको कसरत कसरत अबला देखिए सरकस एक साथ पढ़ो तो सरकस सरकस अब आप एक बाए कोशिश करो पढ़ने की क्या पढ़ा आपने कसरत कसरत सरकस सरकस आप आगे देखिए कौन सा आक्षर है ये थ र म स एक साथ मिलाकर पढ़ेंगे तो थर म स ये क्या है वेटा थर अगला पढ़ेंगे ख त म ल एक साथ पढ़ेंगे तो खत्यमल कैसा की रहा ये खट्मल इसका नाम है खट्मल दुबारा से पढ़ो थरमस थरमस खट्मल खट्मल आगे देखिए ब र त न बर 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 त न तन एक साथ पढ़ो बरतन अब घर में बरतन यूज करते हैं न तो ये क्या है बरतन बरतन क ट ह ल एक साथ पढ़ेंगे तो कट हल क्या बन गया ये कट हल कट हल की सबजी बनाते है न तो ये क्या है कट हल बरतन कट हल आगे देखिये द म क ल दम कल एक साथ बनेंगा दमकल अ ज ग अ एक साथ पढ़ो अ ज ग र अज गर दुबारा पढ़ेंगे द म कल अ ज ग र अच गर अब आपने तीन अक्षर वाले शब भी सीख लिए और चार अक्षर वाले शब भी सीख लिए अब आप इस विडियो को बार-बार देखेंगे और इन शब्दों को साथ के साथ दहराेंगे और इन शब्दों को आप अपनी कौपी में पांच बार लिखोगे और मैं आपको कुछ वर्क्षिट सेंट करूँगी उस वर्क्षिट को भी कम्प्रीट करके और अपना हॉमबग कम्प्रीट करके आप मेरे कई PDF की फाइल बनाकर WhatsApp पर सेंड करेंगे Thank you